Hey guys, my name is Virendra Singh, welcome to the eLearnam platform. स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल पे। इस पर्टिकुलर वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि नॉट बात करने वाला, इट्स लाइक कि सजेशन, एक छोटा सा सजेशन है उन सभी learner's के लिए जो कि GATE 2021 की प्रिपरेशन कर रहे हैं। जितने भी लोग GATE 2021 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, small suggestion like use RPR in last 10 days. इन 10 दिनों में आप आरपीआर का यूज़ करिए। अपने आप को इस 10 दिनों में डिस्ट्रैक्ट मत होने दीजिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ये यहाँ कर लो, वैसे कर लो, वैसे कर लो, बहुत सारी चीज़ें चल रही होंगी। देखो यार, अगर ढंग से पढ़ा होगा तो ये 10 दिनों में पढ़ने से 10 दिनों का जो इफेक्ट है ना वो कुछ नहीं होने वाला है, और अगर नहीं पढ़ा होगा तो भी इस 10 दिनों में कुछ नहीं होगा। तो एक्चुअली में इस 10 दिनों में कुछ नया पढ़ने की बजाय जो पढ़ा है उसको रिकॉल और प्रैक्टिस करो एंड रिपीट करो। What is RPR? जिस आरपीआर के ऊपर बात करूं, that is recall, practice and repeat. Recall, practice and repeat. कुछ नया पढ़ने पे जाओगे तो सिर्फ और सिर्फ अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारने का काम करोगे। क्यों? क्योंकि फिर दिमाग जब, क्योंकि GATE का एग्जामिनेशन जब होता है तो वो CSIR जैसा पेपर नहीं पूछता, वो वाइड कॉन्सेप्ट को लेते हुए पूछते हैं और बहुत बेसिक्स के ऊपर बात करते हैं। और अक्सर GATE के एग्जाम में कंफ्यूजन ज्यादा होता है कि ये होगा कि ये ऑप्शन होगा। और इस बार वैसे ही उन्होंने एमसीक्यू यानी एमएसक्यू यानी मल्टीपल सेलेक्टेड जो क्वेश्चंस होते हैं, मतलब more than one option correct वाले क्वेश्चंस को इनकॉर्पोरेट करेंगे, तो वो और भी कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे, क्योंकि इसके लिए कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होना बहुत जरूरी होता है। जब आप एक या एक से दो, एक या एक दो स्टेटमेंट एक साथ तरीके से देखा जाता है कि कौन-कौन सही है, ठीक है। सो मैं आप लोगों से लिए बस यही रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जितना आपने अभी तक पढ़ा है पिछले 2 महीनों, 1 महीने या 3 महीने में, जब से भी आप तैयारी कर रहे हैं, इस 10 दिनों में सिर्फ और सिर्फ उनको रिकॉल करिए और इस तरीके से रिकॉल करिए कि उससे आया हुआ क्वेश्चन ना छूटे। दो स्ट्रेटेजी अपनाइए, जैसा मैंने बोला था, recall, practice and repeat. Recall, practice, repeat, recall, practice, repeat. Recall करिए दिन में या शाम में, जो भी आपका सुटेबल समय मिलता है, और इस 10 दिनों में पिछले 10 साल के क्वेश्चन पेपर को एकदम खा जाइए। खाने का मतलब आंसर नहीं रटना है, वो सॉल्व कैसे हो रहा है ये कैसे पता होना चाहिए आपको। जितने भी पिछले 10 साल में, चाहे आप एक्सेल की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बीटी की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उस रिस्पेक्टिव पेपर्स के पीवाईक्यूज के पिछले 10 साल को आपको खा जाना है, पूरे पूरे तरीके से एकदम चाट जाना है। कैसे? रट्टा नहीं मारना, मैं बार बार कह रहा हूं, हर एक क्वेश्चन सॉल्व कैसे हो रहा है वो आपको पता होना चाहिए। टारगेट बना लो, मुझे डेली एक एक पेपर करना है और कितने टाइम में मुझे रिकॉल करना है, ये आप काम कर लोगे और एक टारगेट टेबल 10 दिन का सेट कर लोगे, कितने 10 टॉपिक्स को मैं द-, कैसे कैसे रिकॉल करना है और कैसे कैसे काम करना है, और 10 दिन में 10 पेपर 2020, फिर उसके बाद 2019, 18, ऐसे करके 10 को लेते चले जाओगे।
लिटरली बता रहा हूँ, ये काम कर लो, बहुत इफेक्टिव होगा। बाकी तो आप लोग ज्ञानी हैं ही, क्या करना है क्या नहीं करना है आपको अच्छे से पता है। तो अ स्मॉल सजेशन, कई लोग मेरे से पर्सनली पूछ रहे थे तो मैंने सोचा इस पर मैं एक वीडियो बना दूं, और यही सजेशन है आप सभी लोगों के लिए कि आरपीआर का यूज़ करिए, रिकॉल प्रैक्टिस एंड रिपीट करिए। दस दिन एक टारगेट टेबल बनाइए, किस किस चीज़ को किस किस टाइम पर रिकॉल करना है, कब कब किस चीज़ को प्रैक्टिस करना है और कैसे अपने अपने आप को इम्प्रूव करना है। एक बार ट्राई करिए, वो ज़्यादा अच्छा होगा रैदर देन कि नई चीज़ों पर फोकस करना। क्योंकि बार बार कहा जाता है कि एक कील को अगर दीवार में फिक्स करना है ना, तो उसको दस जगहों पे रख के हथौड़ा नहीं मारा जाता, एक ही जगह पे रख के दस बार हथौड़ा मारा जाता है, तभी वो कील जो है दीवार में फिक्स होती है। तो अब वो समय है जब उसको जगह जगह पे नहीं, एक ही जगह पे बार बार मारने की या बार बार वार करने की ज़रूरत है। सो एक ही जगह पे बार बार वार करेंगे तो डेफिनेटली जो है आपका ये जो स्ट्रेटजी है इफेक्टिव होगा। जैसे किसी पेड़ को काटना हो, किसी भी लकड़ी को तोड़ना हो, अगर पेड़ काट रहे हो कहीं एक जगह पे थोड़ी सी आरी चलाई, फिर दूसरी जगह पे चलाई, फिर तीसरी, पेड़ का भी नहीं कटने वाला। इसके लिए एक ही जगह पे पूरी की पूरी आरी को चलाया जाता है सो that कि वहीं से वो चीज़ हो। तो that's a very simple thing, do it with iterations. And करते हैं ना, करत करत अभ्यास ते जन्मति होत सुजान, रसरी आवत जाते सिलपे परत निशान। मतलब practice makes man perfect and <laughs> practice makes women perfect also. मतलब आप सभी जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे दस दिनों में, उतना ज़्यादा खुद को इंप्रूव कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.